नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहित 24 अक्टूबर को विश्वकप में भारत और पाकिस्तान आमने सामने होंगे उससे पहले दोनों देश की तरफ से लगातार पूर्व खिलाडी बयान दे रहे हैं कभी पाकिस्तान की तरफ से बड़े बोले पन वाले बयान आ रहे हैं तो दूसरी तरफ भारत की तरफ से भी लगातार इस मैच को लेकर प्रत्रियाएं आ रहे हैं एक तरफ मैच को बैन करने की मांग चल रही है मतलब भारत की तरफ से यह कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले मैश को बाइकॉट कर देना चाहिए किनकि सरहत परचीजियां भी ठीक ठाक नहीं चल रहे हैं जबकि दूसरी तरफ लोग ये कह रहे हैं कि सरकार मामले को सुल्जाय सरहत की और VCCI को ICC के टूर्णमेंट में कम से कम पाकिस्तान के साथ खिलना चाहिए इस बेच पूर्व क्रिकेटर और विस्पोटक बलेबाज विरेंदर सहभाग ने भी पाकिस्तान के मैश को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दे है वैसे आपको पता है कि सहभाग किस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ बलेबाजी किया करते थे अब ऐसे में जब 24 अक्टूबर को दोनों देश आमने सामने हैं तो विरेंदर सहभाग ने अपने बयान में कहा है कि हम पिछले इतने सालों से एक ही बात सुन रहे हैं हमेशा एक ही चीज होती है कि ये बहुत बड़ा गेम है ये विसे हमेशा चर्चा में रहता है कि पाकिस्तान ने विश्वकप में भारत के खिलाफ एक भी मैच नहीं जीता है और इस बार भी क्या वह जीत सकता है अगर हम मौझूदा परद्रिश और इस प्रारूप के बारे में बात करें तो मुझे लगता है कि ये वही जगह है जहां पाकिस्तान के पास हमेशा ज़्यादा मौके होते हैं क्यूंकि वो 50 ओबर के लंबे प्रारूप में अच्छा नहीं खिल सकते हैं लेकिन इस फॉर्मेट में एक खिलाडी किसी भी टीम को हरा सकता है फिर भी पाकिस्तान ऐसा अभी तक नहीं कर पाया है हम देखेंगे कि 24 तारीक को क्या होता है 2003 वर्ल्ड कप और 2011 वर्ल्ड कप के बारे में बात करें तो हम पर दबाव कम था क्योंकि हमारी पोजीशन पाकिस्तान से अच्छी थी मेरी राय ये है कि हम कभी भी बड़े बयान नहीं देते हैं वहीं पाकिस्तान की तरब से हमेशा काफी बड़ी बड़ी बातें की जाती है जब आप अच्छी तयारी के साथ जाते हैं तो फिर आपको पता होता है कि रिजल्ट क्या होने वाला है विसे आपको पता दें कि 1992 के बाद से भारत ने अभी तक पातिस्तान के खिलाब विश्वकप में कुल 12 मैच खेले हैं में वंडे विश्वकप में साथ मुकाबले और विश्वकप में पांच मुकाबले हुए हैं वंडे विश्वकप में साथ मुकाबलों में भारत ने जीत दर्ज की है तो इधर भी विश्वकप में भारत ने क्लिन स्विप किया है 2007 के विश्व कप में भारत ने दो मैच में पाकिस्तान को हराया था आप सब को पता है कि फाइनल मुकाबले में पांच रन से पाकिस्तान को माद लेकर भारत ने विश्व कप ट्रॉफी मेहंदर सिंग धोनी की कफ्तानी में उठाई थी है फिलहाल विरेंदर सहबात का जो बयान हाल फिलहाल आया है उस पर आपका क्या कुछ कह रहा है कमेंट करके हमें जरूर बताएं